हाँ तो यार तो ऐसे इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं मांगा के बारे में। ऐसे इस वीडियो में बेसिकली मैं करने वाला हूँ चैप्टर नंबर 79 का रिव्यू। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गैस मैं इमेजेस तो नहीं दिखा पाऊंगा, लेकिन मैं ट्राई करूंगा कि जितना अच्छा हो सके उतने अच्छे से मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर सकूं इस चैप्टर को। एंड ये जो चैप्टर है इसका नाम होने वाला है Granolah vs Gas. तो कैसी कहानी स्टार्ट होती है और सबसे पहले हम लोग को दिखाया जाता है एलेक, जो कि बोलता है कि लगता है गैस सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर बन चुका है। और वहां पर जो है एलेक का एक बंदा आता है जो कि उससे पूछता है, सर क्या मैं इस शिप को बैटल फील्ड के पास लेके चलूं? जिस पर एलेक बोलता है उसको, जब ये बैटल खत्म हो जाए तब, मैं नहीं चाहता कोई भी डस्ट बैटल फील्ड की मेरी वाइन में आके गिरे और मेरे को एक दूसरा काम भी करना है। Then guys हम लोग को लेके जाता है माकी ऑयल और मोनाइटो की तरफ, जहां पर जो माकी होती है वो बोलती है कि बता दे वेजिटा कहाँ गया है। मोनाइटो बोलते हैं मुझे नहीं पता वो कहाँ गया है। और माकी बोलती है अगर तेरे को यही जवाब देना है तो ऑयल जो है तो उससे अपने तरीके से पूछेगा। हम लोग को लेके जाता है वेजिटा और Granolah की तरफ, जहां पर जो वेजिटा होता है वो दे देता है सेंजुबीन Granolah को। Granolah उस सेंजुबीन को खा लेता है और काफी ज्यादा सरप्राइज हो जाता है। Granolah का स्टेमिना पूरी तरह से रिकवर हो जाता है। Granolah बोलता है कुछ टाइम पहले तो मैं काफी ज्यादा डाउन फील कर रहा था, लेकिन अभी मेरा स्टेमिना पूरा का पूरा रिकवर हो चुका है, this is incredible. और वहां पर वेजिटा बोलता है जल्दी जा, सेंजुबीन को वेस्ट मत कर। Then Granolah Vegeta के सामने से टेलीपोर्ट हो जाता है। वो टेलीपोर्ट होता है सीधा माकी और ऑयल के सामने। वहां पर माकी और ऑयल काफी ज्यादा सरप्राइज हो जाते हैं Granolah को देख करके वो अभी कैसे खड़ा है। वहां पर Granolah बोलता है एक बुड्ढे पे क्या अपना जोर आजमाते हो। Granolah एक पावरफुल की ब्लास्ट करता है माकी और ऑयल पे, जिससे माकी और ऑयल जो है पत्थरों पे जाके लगते हैं पीछे। और इस की ब्लास्ट को नोटिस किया होता है गैस ने भी। गैस नोटिस कर लेता है कि Granolah का जो स्टेमिना है वो पूरी तरह से रिकवर हो चुका है। Granolah बढ़ता है गैस की तरफ के मोनाइटो उसको रोकते हैं और बोलते हैं अपने पार्टनर को मत भूलो, उसको साथ लेके जाओ। मोनाइटो Granolah को ओटमील दे देते हैं। Granolah जो है ओटमील को पहन लेता है। ओटमील बोलता है कि फिर से मेरे को मत फेंकना, और Granolah जो है माफी मांगता है ओटमील से। ओटमील बोलता है कि यूनिवर्स के स्ट्रॉन्गेस्ट बंदे को अब मेरी जरूरत नहीं है। और वहां पर Granolah बोलता है नहीं मुझे तुम्हारी जरूरत है। अभी Granolah पावर अप करता है बहुत ज्यादा अपर लेवल पर, उसको देख के गैस काफी ज्यादा शॉक हो जाता है और वेजिटा एक स्माइल वाला लुक देता है। Granolah बोलता है इधर आ गैस, अब तू मेरे से फाइट कर। गैस जो है गोकू को साइड में फेंक देता है। गैस जो है अपने हाथों पे जो है शील्ड बनाता है और वो Granolah की तरफ बढ़ता है। हम लोग को लेके जाता है माकी और ऑयल की तरफ, जहां पर माकी बोलती है कुछ टाइम पहले तो इस Granolah पर खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था, लेकिन अभी ये काफी ज्यादा फ्रेश लग रहा है। और वहां पर ऑयल बोलता है चिंता मत कर, Granolah अभी सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर है, वही जीतेगा। अभी गैस चार्ज करता हुआ आता है Granolah की तरफ, लेकिन Granolah पूरा का पूरा फोकस होता है अपने फाइट के ऊपर। गैस जो है अटैक करता है Granolah पर, लेकिन Granolah बहुत अच्छी तरह से उसको डॉज करता है। डॉज करते ही Granolah की ब्लास्ट करता है गैस पर, लेकिन जो गैस होता है वो अपनी शील्ड से उन की ब्लास्ट को रोक लेता है। Then gas charge करता हुआ आता है Granolah की तरफ। Granolah अभी अर्थ पर होता है, जमीन पर होता है। गैस जो है अटैक करता है Granolah पर, लेकिन Granolah उसको डॉज कर लेता है और गैस जाके लगता है सीधा जमीन पर। गैस जो है कुनाई नाइफ बनाता है और वो Granolah की तरफ थ्रो करता है, लेकिन Granolah उसको डॉज कर लेता है। अभी जो गैस होता है वो काफी सारी कुनाई नाइफ जो है Granolah की तरफ फेंकता है, लेकिन Granolah उन कुनाई नाइफ्स को इस बार तोड़ देता है। वहां पर जो ओटमील होता है वो वार्न करता है Granolah को, तेरी हार्ट बीट बढ़ रही है, काल्म और फोकस रहे, जिस पर Granolah बोलता है ठीक है। और वहां पर जो है ओटमील जो होता है फिर से बोलता है Granolah को एक बड़ी सी बॉल हमारी तरफ़ आ रही है। हम लोग देखते हैं कि गैस ने एक बहुत बड़ी बॉल बनाई होती है, आयरन बॉल बनाई होती है, लेकिन Granolah उस बॉल को जो है अपने हाथों से रोक लेता है, लेकिन वो जो बॉल होती है वो फट जाती है और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डस्ट उड़ने लगती है। अभी Granolah होता है उस डस्ट के अंदर। Granolah जो है चार्ज करने वाला ही होता है गैस पे के ओटमील बोलता है, रुक जा Granolah, हम लोग जो है किसी चीज़ से सराउंड हुए पड़े हैं। और हम लोग देखते हैं कि गैस ने काफ़ी सारी कुनाई नाइफ बनाई होती है। गैस वो सारी की सारी कुनाई नाइफ जो है उस धुएँ में मार देता है, उस डस्ट में मार देता है जिसके अंदर होता है Granolah. और वहाँ पर माकी और ऑयल सोचते हैं कि Granolah मर गया, गैस ने Granolah को मार दिया, लेकिन जब वहाँ से धुआँ हटता है तो हम लोग देखते हैं कि Granolah ने उन सारी की सारी कुनाई नाइफ्स को रोक लिया। Granolah बोलता है, इस तरह के अटैक सब मेरे पे वर्क नहीं करने वाले। वहाँ पर गोकू होता है, पूछता है वेजेटा से Granolah कैसा कर रहा है? वहाँ पर वेजेटा बोलता है, जितना उसका अपोनेंट कर रहा है उससे तो अच्छा ही कर रहा है। वहाँ पर गोकू बोलता है, सुन के अच्छा लगा। Granolah और गैस की फाइट कंटिन्यू चल रही होती है। Granolah मोस्टली हिट करता है गैस को एंड सारे के सारे अटैक डॉच करता है गैस के। गैस इस बार जो है काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है, वो एक और वेपन बनाता है और वो जो है Granolah की तरफ़ चार्ज करता है, लेकिन Granolah अगेन डॉच करता है और एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल पंच मारता है वो गैस को। इस पंच को देख गोकू एंड वेजेटा भी शॉक हो जाते हैं। गैस जाके पड़ता है सीधा पेड़ों की तरफ़, जहाँ जंगल होता है वहाँ जाके गिरता है वो और वहाँ पर जो है ऑयल बोलता है कि ये हार क्यों रहा है, गैस हार क्यों रहा है। वेजेटा बोलता है गैस अभी अभी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट बना है, जिस पर गोकू बोलता है हाँ वो अपनी पूरी पावर अभी यूज़ नहीं कर सकता, जैसे इनिशियल स्टेज में Granolah अपनी पूरी पावर यूज़ नहीं कर पाता था। और वहाँ पर वेजेटा बोलता है हाँ बिल्कुल। अभी Granolah चार्ज करता हुआ आता है गैस के ऊपर, गैस ने एक और वेपन बनाया होता है, गैस जो है उस वेपन से अटैक करता है Granolah पर एंड अगेन Granolah डॉच करता है और एक पावरफुल किक मारता है गैस के। वेजेटा बोलता है इनकी पावर में काफ़ी बड़ा गैप है, यही चांस है Granolah का जीतने का, जिस पर गोकू बोलता है लेकिन ये यही एबिलिटी क्यों यूज़ कर रहा है वेपन वाली, और जिस पर वेजेटा बोलता है शायद इसको ये एबिलिटी स्ट्रॉन्गेस्ट बनने के बाद मिली होगी, लेकिन मोनाइटो बोलते हैं नहीं, ये एबिलिटी हमेशा से गैस यूज़ करता था। देन हम लोग को लेके जाता है गैस की तरफ़, जिसने एक और वेपन बनाया होता है, वो चार्ज करता है सीधा Granolah की तरफ़। Granolah बहुत ही आराम से, बहुत ही प्यार से उसके अटैक को जो है आराम से रोकता है एंड देन एक किक मारता है गैस को। Granolah फाइनली पूछता है गैस से इसी एबिलिटी को बार बार क्यों यूज़ कर रहा है तू, जहाँ पर हम लोग को लेके जाते हैं माकी की तरफ़। माकी बोलती है मैं समझ गई, गैस इसलिए जो है इसी एबिलिटी को यूज़ कर रहा है बिकॉज़ वो अपनी स्ट्रेंथ से हराना चाहता है Granolah को। Granolah बोलता है क्या तेरे को उस विश ने नई पावर्स नहीं दी, और माकी बोलती है ऐसी बात नहीं है कि गैस जो है अपनी पावर्स का यूज़ नहीं कर सकता, वो बस करना नहीं चाहता। Granolah एक पंच चार्ज करता है और बोलता है अगर तेरे पास इतनी ही पावर है तो तू गया। Granolah वो पंच मारने वाला होता है कि गैस के फेस के सामने वो पंच जाके रुकता है और हम लोग देखते हैं कि गैस ने जो है Granolah के फेस के सामने अपना हैंड रखा होता है लाइक hakai पोज। गैस सीधा मुँह पे की ब्लास्ट करता है Granolah के और यहाँ पर हम लोग को पहली बार गैस की न्यू पावर देखने के लिए मिलती है, जिस पर गोकू एंड वेजेटा काफ़ी ज़्यादा शॉक हो गए होते हैं। Granolah को ये बहुत ज़्यादा बुरी तरह से पड़ी होती है, उसके वाउंड्स फिर से आ जाते हैं। Granolah बोलता है मुझे पता था ये अपनी पूरी की पूरी पावर हाइड कर रहा है। गैस बोलता है कि मैं इस पावर को अपने फेलियर समझता हूँ बिकॉज़ मैं तुझे अपनी स्ट्रेंथ से हराना चाहता था। वहाँ पर जो Granolah और गैस के बीच में काफ़ी बड़ा डिस्टेंस होता है, Granolah जो है की ब्लास्ट करता रहता है गैस पे। गैस अचानक से जो है Granolah के सीधा एकदम सामने आ जाता है, जिस पर गोकू बोलता है ये तो इंस्टेंट टेलीपोर्टेशन है। गैस बोलता है जितनी एबिलिटीज तेरे पास थी वो अब मेरे पास भी है। देन गैस एक बहुत ज़्यादा पावरफुल पंच मारता है Granolah के और बोलता है मेरी पावर तेरे से बहुत ज़्यादा ऊपर है। एंड देन जो है एक की ब्लास्ट करता है Granolah के, जिससे Granolah काफ़ी ज़्यादा दूर जाके गिरता है। इस पॉइंट ऑफ़ टाइम पे गोकू एंड वेजेटा गैस की पावर को देख के शॉक हो गए होते हैं। वेजेटा बोलता है ये तो बिल्कुल डिस्ट्रक्शन पावर की तरह था और वहाँ पर जो है गोकू बोलता है इसको जो है वो वेपन्स वाली एबिलिटी की कभी ज़रूरत ही नहीं थी जब इसके पास इतनी पावर थी तो। अभी Granolah वापस से खड़ा होता है और एक बहुत अजीब स्टेटमेंट देता है। Granolah बोलता है, मुझे लगा नहीं था तुझे हराना इतना ज़्यादा आसान होगा। यूनिवर्स में स्ट्रॉन्गेस्ट है ना तो कितना भी दम लगा ले, मेरे अंदर अभी काफ़ी ज़्यादा फाइट बची है। अभी Granolah इंस्टेंट टेलीपोर्टेशन करता है, वो गैस के पीछे चला जाता है, एक पंच मारने का ट्राई करता है गैस को, लेकिन गैस उस पंच को जो है ब्लॉक कर लेता है। गैस Granolah की डायरेक्शन में पीछे की तरफ़ किक करता है, लेकिन Granolah करता है उसको डॉज। गैस जो है फिर से एक और पंच मारने का ट्राई करता है, लेकिन Granolah करता है इंस्टेंट टेलीपोर्टेशन, वो गायब होता है, गैस के पीछे आता है और एक लात मारता है गैस को। अभी Granolah और गैस की फाइट ऐसी चल रही होती है, काफ़ी ज़्यादा वो दोनों इंस्टेंट टेलीपोर्टेशन यूज़ करते हैं। कभी Granolah डॉज करता है तो कभी गैस डॉज करता है और उनकी जो फाइट है वो इस तरह से चल रही होती है। वहाँ पर गोकू जो है वो एक फनी स्टेटमेंट देता है। गोकू बोलता है, ये तो इंस्टेंट टेलीपोर्टेशन बच्चों की तरह यूज़ कर रहे हैं, जबकि मुझे तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है इसे सीखने में। बैटल की तरफ़ अभी हम लोग को वापस लेके जाते हैं, जहाँ पर हम लोग देखते हैं कि Granolah जो है किक करने का ट्राई कर रहा होता है गैस को, लेकिन गैस समहाउ उसकी किक को जो है डॉज कर रहा होता है, लेकिन गैस को जो है काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही होती है Granolah के साथ फाइट करने में। इसी वजह से जो गैस होता है वो एक और वेपन बना लेता है, वो कैप्टन अमेरिका टाइप की शील्ड बना लेता है, जिससे उसको हेल्प हो कि वो जो है Granolah के अटैक्स को, उसके पंचेस और उसके किक को ब्लॉक कर पाए अच्छे से। अभी वेजिटा नोटिस करता है कि गैस को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है Granolah के साथ फाइट करने में। वो बोलता है, देख कैकरॉट, ये काफ़ी ज़्यादा अजीब तरह से इंस्टेंट टेलीपोर्टेशन यूज़ नहीं कर रहा, ये इस मूव के साथ बिल्कुल भी फेमिलियर नहीं है। गोकू बोलता है, तूने सही कहा, ये इंस्टेंट टेलीपोर्टेशन काफ़ी अजीब तरह से यूज़ कर रहा है। जिस पर वेजिटा बोलता है, चल ज़्यादा नहीं तो कम से कम इस चीज़ में तो Granolah गैस से अच्छा है, उसके पास अभी भी चांस है कि वो गैस को हरा सकता है। और लास्ट में हम लोग को गैस एंड Granolah का एक लुक दिखाते हैं, जिसमें जो गैस है वो काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ सा है एंड जो Granolah है वो एक अच्छी सी स्माइल दे रहा है। एंड गाइस ये चैप्टर यहाँ आके खत्म हो जाता है। एंड गाइस इस चैप्टर में मैंने ये चीज़ ज़्यादा नोटिस की है कि जो गैस है ना, उसको अभी अपनी पावर जो है इतनी अच्छी तरह से यूज़ करना नहीं आया है। गैस काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगा जब वो अपनी न्यू विश वाली पावर को यूज़ कर रहा था, लेकिन जब वो अपनी एबिलिटी यूज़ कर रहा था, अपनी वेपन्स वाली एबिलिटी को यूज़ कर रहा था, तब वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लग रहा था फाइट करते हुए। एंड गाइस इनकी फाइट का रिज़ल्ट भी यही है कि जो Granolah है उसने गोकू एंड वेजेटा के साथ फाइट किया है, तो उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बैटल एक्सपीरियंस आ चुका है, जबकि गैस को अभी अभी ये जो विश है मतलब गैस की कंप्लीट हुई है, अभी अभी उसको न्यू पावर मिली है, तो उसको अभी इस पावर पे इतना कंट्रोल नहीं है। अभी गाइस अगले चैप्टर में पता पड़ेगा कि गैस अपनी पावर को कंट्रोल कर पाता है या फिर नहीं। आज की वीडियो बस इतना ही। आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। मिलता है आपसे अगली वीडियो में। Till then be good guys.